Very good morning students, बिटा 4th class, welcome to virtual classes of Central International School Students, बिटा अज़ अपां 5th lesson करन जा रहे हैं, environmental studies था, ठीक है जी पिछली वीडियो दे विच अपां पहले 4 chapter जड़े हो complete कर चुके हैं मैं 9 chapters दे जड़े है, back exercise plus question answer जड़े हो तो अनुसारे हैं पीडियाफ फाइल पेज सुका है ठीक है, hope के सारे बच्चे ने अपनी अपनी copies complete कर लिया होन गी है तो बिटा जी जड़े बच्चे ने अपना काम पिछला pending रेंदा है कोई, ओ सारा complete करन क्योंके next week तो अपने जड़े test या, ओ हो सकता है, start हो जाने ने, ठीक है तो इसलिए अपना जड़े काम है, विलकुल ready रखन, जे किसे बच्चे ने प्रावल्म है, पिछले काम बारेता है, ओ बिटा जी कुछ सक दे हो अज आपाँ chapter 5 करन जा रहे हैं, environmental studies दा, 4th class दा, ओके so chapter दा नाम है, our sense organs, चीक है जी we become aware of things happening around us with the help of our eyes, ears, nose, skin and tongue these are our sense organs, they help us to recognize the things around us they also help us to know if a person or a thing is good or bad for us this helps us to behave differently in different situations बिटा जी, एदे first paragraph ते विच की दस्यों आया है के आपाँ अपने आले द्वाले होन वालियां, हरकतां, जान गल्लां, उस सारियां चीज जान के इस चीज दे नाल महसूस कर दे हूँ, अपने अखा दे नाल, कन्ना दे नाल, नक दे नाल, स्किन दे नाल, ते टंग दे नाल, ठीक है जी इना पन्ज ओर्गन्स दी हल्प दे नाल, जिननों आपाँ की कह देने हैं जी, सेंस ओर्गन्स, ठीक है जी इना दे नाल आपाँ रिकोगनाईज, रिकोगनाईज दा मतलब उन्दा है, पता लगोने हैं के अपने आले द्वाले की हो रहा है जै में आईस देन आपाँ देख दें के दो चीज़ां पयों यह ने है, एक टेबल है, एक चैर है आईस देन आल देख के अपाँ डिफ्रेंचेट कर देजे है, कि यह टेबल है थे एक चैर है, ठीक है जी कन्ना दे नाल अपन सुन के आवाज पहचान लेने हैं कि ए एनिमल्स दी आवाज है ए किसे हिुमन बींग्स दी आवाज है ए पंचियां दी आवाज है ठीक है जी स्किन दे नाल टच हुंदा है तो अपनों पता लगदा है कि ए कोई गर्म चीज है यह यह ठंडी चीज है, तो टंग दे नाल आपां कोई मिठी चीज, कोई कड़वी चीज यह कोई लून वाली चीज दा सवाद ओ महसूस कर सकदें, ठीक है जी? So यह ना दे नाल आपां different situation दे वेच्चे यह अपनी help कर दा सब तो पहला बेटा जी अपना पढ़ दे हैं, आइस, आइस मतलब अखां, sense of sight, sense of sight दा मतलब देखन which help कर दी है, ठीक है जी? आइस कर दे आघस अवेट, आईस आइस अवेट वेट आव एजित, आथा अवेट वेट अजे लूज बड़ देखने है, आईसा है, जाज पश्चेश्प वेट देखने पाउखने हैं, आईस अवेट इस प्रूद आईस, ओम एपर आचें अवेट अजिए एस, अजिए brain brain reads the messages and enable us to see the objects ठीक है जी तो बेटा एदेविच की दस्से आया है कि अख्छा साड़े ओ और्गन ने जिदे नाला पां देख सक्दे है ठीक है जी की देख सक्दे है कि की कोई object साड़े closer दा मतलब नेड़े है या दूर पे आया है far दा मतलब दूर ठीक है कोई चीज मूव कर रही है चाल रही है या स्टेशनर या मतलब खड़ी होई है किसे चीज दा color की है उदी shape के दंदी है उदा size के दंदा है इस सारा कुछ आपां की दी मदद दिनाल पता कर देआ या आपां अख्छा दी मदद दिनाल पता कर देआ फिर बेटाजी उन्हान दस्याए के object जिड़ा अपनी अख्छा दे बिलकुल समने होएगा अपने अख्छे अंदर ले पास से जिड़ा है उदी image बनेंगी उदी photo बनेंगी तो जिड़ी image आँ उन्हों brain तक लेके जाओगा कौन लेके जाओगा नर्स लेके जाओगी है नर्स ने brain तक लेके जाओगी है तो brain ने की करना है उस message नो read करना है ठीक है जी ते object दिखाई दे जाना है अपने brain दे वेच image बन जानी है ओके our eyes are protected by eye shields eye shields बिटा जी ए उन्दे ने ए जड़िया hairs उन्दे ने ना eye दे उपर ए eye shield उन्दे ने चीक है जी which can be closed to prevent dust or other particles or excess light from entering the eyes our eyes are help us in expressing feelings अपनिया अखाँ जेडिया अखाँ दे उपर उन्दे जान वाली eye shield जेडिया ओ आपर तुन दिया जी ठीक है उस्तों बाद ए अखाँ जो बंद कर ली ने आता ए दिन आल dust particle अंदर नहीं आ सक्दे या वदू light वो एंटर नहीं हो सक्दी आईस दे वेच अपनिया अखाँ feelings नो एक्स्प्रेस करन दे वेच भी जेड़ायो help कर दिया उस्तों बाद बेटा जी ears ears मतलब कन कन बेटा जी किस तरह help कर देने अपनी सुनन दे वेच मदद कर देने ठीक है ears help us to hear all kinds of sound loud, soft, sharp, dull pleasant and unpleasant our ears also help us to recognize dangers like breaking of barking of dog blowing of a horn extra ठीक है जी अपने कन जेड़े आओ सारे तरह दे all kind मतलब हर परकार दे sound नो सुन दे वेच help कर दिया ear दा मतलब सुनना जिमे के loud मतलब उच्चा soft मतलब प्यार नाल मदम sharp मतलब तिखा dull मतलब बड़ा बैठया हो या ठीक है जी बड़ी music भी अपां कन दे नाल ही सुन दे या ते रोला जनु शोर के देने या ओ भी अपां कन दे नाल ही सुन दे या इस दे नाल ही सुन दे या एस चीज़ दे वेच चेड़ा ही ननु सुन दे वेच अपनी कन help करते ने बटजी next page yes the outer ear catches sound from the surrounding and send them to inner ear the nerves in the inner ear send messages to the brain the brain reads the messages and enable us to hear the sound बटजी कन अपने दे अपने ear दे दो हिस्से उन्दे ने दो पार्ट सुन दे ने किड़े किड़े एक है जी outer ear ते एक है inner ear ठीक है जी बाहरला कन अते अंदरला कन बाहरला कन की help करदा है उस sound नूँ catch करदा है receive करदा है किते पे दिन दा है internal ear तक जिते की उन्दा है जी nerve सुन दिया ने ठीक है जी break नाड़ा जिना नूँ कह दे ने उना नाड़ा दे रहा है message किते पहुंच दा है दिमाग तक brain तक पहुंच दा है brain जेड़ा है उस सारे messages नूँ read कर दा है smell which ठीक है जी जिन्हों अपा कह दे ने है sungan which ठीक है our nose help us to smell things some smells are pleasant such as the smell of a rose or good food some smells are unpleasant such as the foul smell of garbage we cover our nose to keep out of foul smell the smell of perfume reaches the nose the nose in their nose send messages to the brain the brain reads the messages and enable us to smell the perfume पिटा जी इदे विच की रस्या होया है कि नक साड़ा चीजानू सुंगन दे विच help कर दा है कोई smells ने जेडियाँ pleasant मतलब बढ़ियाँ अच्छियाँ दियाने ठीक है जी चंगियाँ दियाने जेडि खुश्बू सानू बहुत प्यारी लग दिया है जिननू कह देने है खुश्बू ठीक है जे में के रोस दी खुश्बू है ठीक है जी गुलाब दे फुल दी खुश्बू जेडि बढ़ियाँ है या चंगे फूड दी, खुश्बू जड़ी होई, बहुत बदिया लग दी है फिर कोज जड़ी है, वो अन्प्लेजन्ट, अन्प्लेजन्ट दा मतलब बुरिया, जैना नूँ कह दिनने है, बदबो, ठीक है जी ये फौल स्मイल हजड़ी, ये अपनों गार्बेज, गार्बेज मतलब फूरे करकर तो ओँ दिया आपने पने नक नूट ड़िया, जो दो फौल स्मेल ओँ दिया था सब तो पहला जो दो परफ्यूम है, परफ्यूम अपने नक तक पहुंच आ, ता नक दे विच जडिएया नर्व्स ने, उना ने प्रेन तक मैसिज लाके जाना है, ते प्रेन ने जडाए, आलने मैसिज नो रीड करना है, ते रीड करके समेल ले जडि परफ्यूम दी, वो ठीक है जी टंग मतलब जीब, जीब का दिविच हल्प कर दिया जी, टेस्ट, ठीक है जी, चखन दिविच, ठीक है, स्वाद विच, The tongue helps us to taste, it has many taste buds which help us to sense different tastes like sweet, sour, salty and bitter. The tongue also helps us to speak, food enters the mouth and touches the taste buds, the taste buds send messages to brain through nerves, brain read the messages and help us to taste, जीब बिटजी सदी help कर दिया, स्वाद चखन दिविच, एदे उपर बहुत सारे taste buds सुन देने, ठीक है जी, एटेस्ट बर्ड जड़ेया उनना दा वखरा वखरा टेस्ट हुन दा है, जिमेंके sweet मतलब मिठा, sour मतलब खटा, salty मतलब लून वाला, bitter मतलब कौडा, एट सारे birds जड़ेया अपनी tongue दे उपर present हुन देने, tongue जड़ेया ओ सानूं बोलन देविच भी सहता कर दिया, ठीक है जी, food जड़ेया अपने मूँ देविच एंटर हुन दा है, ताँ अपने taste buds जड़ेया टच कर दा है, ताँ ओ taste buds ते रहीं, जड़ा message या, ओके थे जन दा है जी, nerves ते रहीं, brain तक जन दा है, फिर brain जड़ेया messages नूँ read कर दा है, ते अपने taste देविच help कर दा है, उस्तों बाद ह बेटा जी, skin, skin मतलब चमडी, ठीक है, चमडी कादे विच help कर दी हा जी, सानू feel, सपर्ष जिनू कह देने है, अपनू जो दो कोई हाथ लग दा है, या अपना किसे गर्म चीज नू हाथ लग जान दा है, या किसे ठंडी चीज नू हाथ लग जान दा है, सपर्ष करंदे न आल पता लग जान दा है, ठीक है, skin help us to feel sensation like hot, cold, rough, smooth, hard, soft, sticky, extra, our whole body is covered with and protected by the skin, it help in maintaining the body temperature by the process of sweating, पटा जी, अपनी skin जडी चमडी है, ओ गर्म ठंडी चीज नू feel करंदे वेच help कर दिया, कोई चीज स्मूथ है, या कोई चीज रफ है, या कोई सकत है, या सॉफ्ट है, या चिप चिपी है, इस सारे चीज जानों अपना feel की देनाल कर देया, अपनी skin देनाल feel कर देया, साड़ी सारी body जडी है, whole body दा मतलब है, सारी body, का देनाल cover हुं दि या की देनाल, protector दा मतलब है, बचाई हुं दिया, skin ने बचाई हुं दिया, या साड़ी body दा temperature maintain करंदे वेच भी help कर दा है, केस प्रोसेस देनाल, sweating, sweating दा मतलब है, पसीनना ओना, skin दे रहा हुं पसीनना बाहर निकल दा है, या साड़ी body दा temperature जड़ा हुं, maintain रहन दा है, या next page बचाई, the skin touches an object, the nerves of the skin send messages to the brain, जड़िया nerves ने ओ ब्रेन तक message पचाऊनिया ने, brain reads the messages and enable us to feel the object, जो ब्रेन messages नो read कर दा है ता, उस तो बाद आपानू object फील हुना शुरू हो जनदा है, उस तो बाद है बचाई, different touches, all of us like the touch of our mother, we feel the love and vomut in her touch, but the touch of all people are not the same, we feel uncomfortable when some people touch us in an unfriendly way, we should keep away from such people, we should also tell our parents and teachers if anybody try to touch us and we feel uncomfortable. बिटा जे different touch, मतलब के उना ने थे दस्या आया कि जिदों अपने मदर आपानू touch कर देने प्यार नाल, ता आपानू बड़ा वदिया लगदा है, ठीक है जी, आपानू बड़ा चंगा लगदा है, पर जिदों कई लोग, सारे लोग कांदे touch जड़े आओ, इस तरह मदर व दोस्ताना तरीके नाल अपानू touch नहीं कर रहे है, अपानू गुसे ना टाच कर रहे है, ठीक है जी, यहां किसे होर फिलिंग देना टाच कर रहे है, तो सानू एदनादे लोग कांदो बचके रहना चाहिदा है, ते जे भी एदनाद कोई सानू uncomfortable तरीके नाल टाच कर दाये सानू अपने पेरेंट्स नू याँ टीचर्स नू दसना चाहिदा है, पुस्ता बाद है, special special people, there are many people whose body parts do not function well, they are special people, they have special need and need our love, care and attention, it is our responsibility to be sensitive to those special and differently abled people, we can understand their problems by putting ourselves in their situations, they do not need our sympathy but they need our cooperation and support, special people, बेटा जी, ओ लोब हुन देने, जिनना दे body parts ने जेड़े, उस सारे proper कम नहीं कर दे, उनना नू अपन special people कह देने हैं, उनना देने कुछी खास जरूरता हुन देने हैं, ओ साड़े तों प्यार दी पावना ते सामस्भाल दी पावना चाओं दे हैं के साड़े नाल प्यार नाल रेंड सारे, ठीक है जी, इसलिए साड़ी responsibility दा मतलब है, जम्मेवारी है के आपा उनना लोग का देले ही प्यार दी पावना अपने मान दे वेच रखिये, ठीक है जी, आपा उनना दियां पावनावा नू understand करिये, चानिये, उनना दियां problems नू जड़ाए, solve करन दे वेच, help करिये, ठीक है जी, उनना नू साड़ी दया, sympathy मतलब दया दी लोड़नी है, ओ साड़ा cooperation मतलब, साड़ा साथ चोंदे ने, support दा मतलब भी साथ हनदा है, ताँ ओ साड़ा साथ चोंदे ने, ना के साड़े तू दया दी आस रखते ने, ओके, सो बेटा जी, एदे नाल अपना जड़ा चेप्टर एओ, complete हो गया है, आज आपां फिफ्थ चेप्टर जड़ा एओ, रीड कीता है, फिफ्थ चेप्टर दा नाम है, sense organ, बेटा जी, अपने पांज sense organs ने, पहला केड़ा है जी, eyes, ear, उस्तों अगे, nose, tongue, ते उस्तों लास स्किन, ठीक है जी, पांज sense organ ने, पंजे सन ने, अलग अलग तरीके नाल, अपने आलेद वालेद ने चीज़ां दा, पताल गौन वस्ते, help कर देने, ओके बेटा जी, so, बेटा मैं इना दे नाल, तो आननू दो question पेज रहा है, ठीक है, उना दोना questions नो तुसीं solve करना है, ठ ने ता लब ले, ठीक है, नहीं ता मैं, जिदो next lecture दे वेज़त वान वो question जेड़ा होदा answer दे दे वांगा, नाल दी नाली, ठीक है जी, तो अड़ा बेटा जी, कम की है, तुसीं, एक writing page करना है, आइस तो लेके, एथो तक, ठीक है जी, expressing feeling तक, ओके, राइटिंग पेज सार question देते हो, नहीं मैं, दो, मैं दवांगा, तो अनू नाल एक, फोटो, जेस दो, वीडियो आएगी, वीडियो दे नाल, फोटो भी पेज़ांगा, तुसीं उनना दे answer लिखने ने, जो मैं सारा कुछ समझाया हो, यावा, ओदे विच्चों ही, ओदा answer होएगा, लब ने ने तुसी answer उनना दा लिखना है, ते प्लास एकर राइटिंग पेज करना है, ओके बेटा जी, सो आज लिए नाहीं, thank you and have a nice day